वैभव लक्ष्मी व्रत कथा विशेष रूप से धन और समृद्धि की देवी लक्ष्मी की आराधना से संबंधित है। यह व्रत विशेष रूप से हर साल कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी को किया जाता है। इस दिन भक्त विशेष रूप से लक्ष्मी माता की कृपा प्राप्त करने के लिए व्रत करते हैं। कथा। बहुत समय पहले की बात है, एक समृद्ध नगर में एक व्यापारी रहता था। उसके पास बहुत धन था, लेकिन वह कभी संतुष्ट नहीं होता था। उसे हमेशा अधिक धन की लालसा रहती थी। एक दिन उसने सुना कि लक्ष्मी देवी का व्रत करने से सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। उसने निर्णय लिया कि वह इस व्रत को करेगा। व्यापारी ने व्रत की तैयारी की। उसने घर को अच्छे से सजाया और देवी लक्ष्मी की एक सुंदर मूर्ति स्थापित की। पूरे दिन उसने उपवास रखा और देवी की पूजा की। उसने देवी को विभिन्न भोग अर्पित किए और उनके नाम का जप किया। पूजा के दौरान उसने मन में लक्ष्मी माता से प्रार्थना की कि वे उसे अनंत धन और समृद्धि दें। उसकी भक्ति और श्रद्धा को देखकर देवी लक्ष्मी प्रसन्न हुई। उन्होंने व्यापारी को दर्शन दिए और कहा, मैं तुम्हारी भक्ति से खुश हूँ। मैं तुम्हें आशीर्वाद देती हूँ कि तुम धन के साथ साथ संतोष भी पाओगे। इस आशीर्वाद से व्यापारी को धन मिला, लेकिन साथ ही उसने संतोष भी प्राप्त किया। वह समझ गया कि केवल धन से ही खुश नहीं हुआ जा सकता, बल्कि संतोष और प्रेम भी जीवन की महत्वपूर्ण चीजें हैं। व्यापारी ने बाद में इस व्रत को अपने परिवार और मित्रों के साथ साझा किया, जिससे अन्य लोग भी देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने लगे। महत्व। वैभव लक्ष्मी व्रत केवल धन की प्राप्ति के लिए नहीं, बल्कि जीवन में संतोष और समृद्धि लाने के लिए भी किया जाता है। यह व्रत हमें यह सिखाता है कि धन की प्राप्ति के साथ साथ संतोष और आभार भी आवश्यक हैं। व्रत विधि। एक, तिथि और समय। कार्तिक मास की अष्टमी को व्रत करें। दो, स्नान और शुद्धता। व्रत के दिन सुबह स्नान करें और स्वच्छ वस्त्र पहनें। तीन, पूजा सामग्री। देवी लक्ष्मी की मूर्ति या चित्र, दीपक, फूल, फल, मिठाई आदि तैयार करें। चार, उपवास। दिन भर उपवास रखें और केवल फल फूल का सेवन करें। पाँच, भक्ति। दिन भर लक्ष्मी माता के मंत्रों का जाप करें और भक्ति भाव से पूजा करें। छह, आरती। शाम को दीप जलाकर लक्ष्मी जी की आरती करें। इस प्रकार वैभव लक्ष्मी व्रत करने से भक्तों की सभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं और उनके जीवन में समृद्धि आती है।